नमस्कार दोस्तों, target with P S Parihar channel में आपका स्वागत है। सुबह के इस वीडियो में ऐसी सूचनाएं होती हैं जो विभिन्न समाचार पत्रों पर छाई हुई होती हैं और विद्यार्थियों के लिए आवश्यक होती हैं। तो आइए शुरू करते हैं और देख लेते हैं कि आज के समाचार पत्रों में ऐसी कौन-कौन सी सूचनाएं हैं। तो वीडियो जल्दी से लाइक करते हैं, शेयर करते हैं। जिन भी छात्रों ने चैनल को अभी भी सब्सक्राइब ना किया हो तो सब्सक्राइब कर लें और P S Parihar online classes वाला जो ऐप है उसको भी डाउनलोड कर लें और अपनी जो पढ़ाई है वो पूरी करें। उसकी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और कमेंट बॉक्स में भी दे दूंगा। और अब P S Parihar online classes वाले ऐप में TGT, PGT, जीआईसी लेक्चरर की जो कक्षा है वो भी शुरू हो गई हैं। जीआईसी लेक्चरर, tgt, पीजीटी का जो संयुक्त एक कोर्स है वो लॉन्च कर दिया गया है और इसका पहला वीडियो, पहली कक्षा आज शुरू होगी। शुरू करते हैं आज की कक्षा, आज की जो सूचनाएं हैं उनको। और लिखा है कि सरकारी सेवाओं में उम्र सीमा घटाई तो कहाँ जाएंगे तीस से ऊपर वाले। नीचे लिखा है कि उत्तर प्रदेश की सरकारी सेवाओं की में भर्ती की अधिकतम आयु चालीस से तीस वर्ष किए जाने के प्रस्ताव का प्रतियोगी छात्रों ने विरोध किया है और उन्होंने सवाल उठाए कि अगर एक झटके में अधिकतम आयु सीमा दस वर्ष घटा दी गई तो तीस साल की उम्र पार कर चुके लाखों युवा पूरी तरीके से बेरोजगार हो जाएंगे। प्रतियोगियों का कहना है कि इस बारे में किसी भी तरह का निर्णय लेने से पहले सरकार को वैकल्पिक रोजगार की व्यवस्था करनी चाहिए। प्रतियोगी छात्रा सौम्या नारायण श्रीवास्तव प्रस्ताव से संतुष्ट नहीं है। बात केवल प्रतियोगी छात्रा सौम्या नारायण की ही नहीं है, बहुत सारे विद्यार्थियों की जो संख्या है जो उत्तर प्रदेश में तीस से ऊपर वाले हैं और प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी करते हैं, तो सभी विद्यार्थियों को झटका लगेगा। और इसी के विरोध में छब्बीस जनवरी को प्रयागराज में तिरंगा यात्रा निकलेगी। और लिखा हुआ कि सरकारी नौकरी में संविदा का प्रस्ताव मंजूर नहीं। युवा मंच छब्बीस जनवरी गणतंत्र दिवस पर रोजगार का अधिकार हासिल करने, संप्रभुता, लोकतंत्र व संविधान की रक्षा का युवा लेंगे संकल्प। और यहाँ पर लिखा है कि सत्रह सितंबर दो हज़ार बीस में रोजगार के मुद्दे पर राष्ट्रीय स्तर पर हुए आंदोलन के बाद में संविदा के प्रस्ताव को ठंडे बस्ते पर डाल दिया गया था। उप मुख्यमंत्री केशव प्रसाद मौर्य ने तो युवाओं को गुमराह करने की विपक्ष की साजिश बताया था। आज मीडिया में पुनः राज्य सरकार के इस प्रस्ताव की खबर आने से युवाओं में उबाल आ गया है और छब्बीस दिवस को गणतंत्र दिवस के ऐतिहासिक मौके पर बालसन चौराहे पर सुबह ग्यारह बजे राष्ट्र ध्वज फहराने के साथ में ही आंदोलन का आगाज कर दिया जाएगा। यह निर्णय युवा मंच के पदाधिकारियों ने प्रदेश भर के छात्र युवाओं से संवाद व विचार विमर्श के बाद में लिया है। तो बहुत सारे लोगों के यहाँ पर नाम भी लिखे हुए हैं। आज के लगभग जितनी भी सूचनाएं हैं सब विद्यार्थियों को परेशान करने वाली हैं, कोई भी सूचना अच्छी नहीं है। लिखा है कि पीसीएस के अंक पत्र फंसे अभ्यर्थी परेशान। पीसीएस दो हज़ार अठारह का जो अंक पत्र है वो जारी किया गया है, लेकिन बहुत सारे ऐसे छात्र हैं जिनको जिनमें जिनकी मार्कशीट है वो दिख ही नहीं रही है। लिख कर के आ रहा है कि record not found against given roll number, check your details.
कट ऑफ और प्राप्तांक आयोग की वेबसाइट पर 25 तारीख तक ही उपलब्ध रहेंगे। ऐसे में अभ्यर्थियों के पास अपनी मार्कशीट प्राप्त करने के लिए तीन दिन का केवल समय बचा है। इसकी शिकायत की विद्यार्थियों ने। यहाँ पर जो सचिव हैं उसका बयान भी छपा हुआ है। जिन अभ्यर्थियों की मार्कशीट प्रदर्शित नहीं हो रही है वे ईमेल के माध्यम से आयोग को अपनी शिकायत भेज सकते हैं। तकनीकी कारणों से कुछ अभ्यर्थियों को मार्कशीट प्राप्त करने में दिक्कत हो रही है। शनिवार को इस समस्या का निराकरण हो जाएगा और अभ्यर्थियों को उनकी मार्कशीट मिल जाएगी। और विद्यार्थी इस चीज़ को लेकर के भी दुखी हैं और परेशान हैं और हैरान हैं क्योंकि पीसीएस के जो अंकपत्र जारी किए गए हैं उसमें स्केल्ड और नॉन स्केल्ड मार्क्स की, की कोई चर्चा ही नहीं की गई है। इसीलिए अब विद्यार्थी सोशल मीडिया पर आयोग के खिलाफ और सरकार के खिलाफ एक अभियान छेड़ दिया है। और ये देखिए यहाँ पर लिखा हुआ कि सरकार के खिलाफ अभ्यर्थियों ने खोला मोर्चा और लिखा है जरा याद करो वादा, बात हो रही है सीबीआई जांच की। जब अनिल यादव का कार्यकाल था, समाजवादी पार्टी की जो सरकार थी, और उस समय भ्रष्टाचार के बहुत सारे आरोप लगाए थे भाजपा के नेताओं ने। उसके बाद में भाजपा की सरकार आई, विद्यार्थियों ने सोचा कि शायद भाजपा की सरकार आ जाए तो कुछ करे, लेकिन बस हुआ वही चोर चोर मौसेरे भाई वाली बात। यहाँ पर निकला है कि उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के बहाने प्रतियोगी छात्र प्रदेश सरकार पर हमलावर हैं। आयोग की कार्यप्रणाली का विरोध करने वाले प्रतियोगी सरकार को घेर रहे हैं। इंटरनेट मीडिया में जरा याद करो वादा नामक मुहिम चलाई जा रही है। ट्विटर, फेसबुक, व्हाट्सएप ग्रुपों में भाजपा नेताओं के 2016 व 17 में दिए गए भाषणों वाला वो वीडियो डाला जा रहा है जिसमें वह सरकार बनने पर आयोग का समस्त भ्रष्टाचार खत्म करने का वादा कर रहे हैं। और इसके साथ पीसीएस यानी सम्मिलित राज्य प्रवर अधीनस्थ सेवा परीक्षा 2018 के कुछ अभ्यर्थियों का अंक पत्र भी पोस्ट करके डाल दिया है कि आपकी सरकार आई तो यहाँ पर कुछ भी बदलाव देखने को नहीं मिला। लोक सेवा आयोग की मनमानियां आज भी चरम पर हैं। लोगों जो विद्यार्थियों के सूचना के अधिकार के तहत उनको जवाब नहीं दिया जाता है, स्केल्ड मार्क्स नहीं बताए जाते हैं और लगातार बड़े-बड़े परिवर्तन किए जा रहे हैं। नीचे लिखा है कि UPPSC ने 19 जनवरी को पीसीएस 2018 के अभ्यर्थियों का अंकपत्र जारी किया था। उसे देखकर अभ्यर्थियों ने परीक्षा में स्केलिंग नहीं होने का आरोप लगाना शुरू कर दिया था। तर्क दिया जा रहा था कि स्केलिंग होने पर दशमलव में अंक आता है, लेकिन इस बार वैसा नहीं है। तो कुल मिलाकर के गोल गोल घुमाने की कोशिश की जा रही है छात्रों को। और इसके बाद में अगली सूचना है संघ लोक सेवा आयोग की सिविल सेवा में अतिरिक्त मौका नहीं। इसके बारे में मैंने कल रात में ही एक वीडियो बनाया था जिसमें आप लोगों से बताया था कि कोविड 19 की वजह से बहुत सारे विद्यार्थी परीक्षा नहीं दे पाए थे और कुछ विद्यार्थियों का पेपर खराब हुआ था। विद्यार्थी कोर्ट चले गए थे, कहा था ये उनका अंतिम मौका है, कोरोना की वजह से वो परीक्षा नहीं दे पाए हैं या उनका परीक्षा सही से नहीं हुई, इसलिए जिनकी अंतिम जो अंतिम उम्र की पड़ाव पर हैं उनको एक और मौका दिया जाए। इसको लेकर के कोर्ट में केस चल रहा था। सरकार ने साफ कर दिया है कि इन अभ्यर्थियों को कोई भी मौका नहीं दिया जाएगा। हालांकि इसकी सुनवाई जारी है। लिखा कि सरकारी कोविड नाइन्टीन महामारी के कारण सिविल सेवा परीक्षा के अंतिम प्रयास में उपस्थित नहीं होने वाले अभ्यर्थियों को अतिरिक्त मौका देने के पक्ष में नहीं है। कार्मिक व प्रशिक्षण विभाग की ओर से सुप्रीम कोर्ट में यह जानकारी दी गई है। जस्टिस ए एम खानविलकर की अध्यक्षता वाली पीठ के समक्ष शुक्रवार को अतिरिक्त solicitor general S V Raju ने बताया कि केंद्र सरकार सिविल सेवा परीक्षा में छात्रों को अतिरिक्त अवसर देने पर असहमत है।
इस पर पीठ ने सोमवार तक हलफनामा दायर करने को कहा है और कहा कि अगली जो सुनवाई है वो सोमवार को होगी। इसी तरीके एक का एक और विवाद है पीसीएस प्री 2020 का मेंस की परीक्षा चल रही है। कल से कल एक पेपर, कल तक दो पेपर हो गए और पहला पेपर जो था वो हिंदी और निबंध का था, दूसरा पेपर जो था वो समान अध्ययन का था। और लेकिन पीसीएस जो प्री के जो रिजल्ट है उसका जो मामला है वो कोर्ट में है। अब उसकी जो तारीख है वो 25 जनवरी लगा दी गई है। यहाँ पर लिखा है कि इलाहाबाद हाईकोर्ट ने लोक सेवा आयोग पीसीएस प्रारंभिक परीक्षा 2020 के परीक्षा परिणाम इसे तैयार करने नियम व प्रदेश सरकार द्वारा दिए गए पदों की संख्या का पूरा ब्यौरा तलब कर लिया है। प्रारंभिक परीक्षा के संशोधित परिणाम को हाईकोर्ट में चुनौती देते हुए कहा है कि संशोधित परिणाम जारी करने में पारदर्शिता नहीं बरती गई है और पहले से चयनित अभ्यर्थियों को संशोधित परिणाम में बिना कोई कारण बताए बाहर कर दिया गया है। तो अब देखते हैं इसमें 25 जनवरी को क्या होता है। अगली सूचना है air force group X group Y के लिए जो भर्ती है वो आ गई है और कल से इसके जो आवेदन है वो शुरू भी हो गए हैं। इसलिए जो अभ्यर्थी, जो अभ्यर्थी वायुसेना में जाना चाहते हैं वो दोनों ग्रुप में से किसी के लिए भी आवेदन कर सकते हैं। उनकी जो शैक्षिक योग्यताएं हैं वो अलग-अलग होती हैं। लिखा है कि भारतीय सेना में नौकरी, नौकरी आज के समय में युवाओं की पहली पसंद बनती चली जा रही है और बहुत सारी जो बातें यहाँ पर लिखी हुई हैं और इसमें जो है आप लोग 22 तारीख से ही ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। और इसकी जो लास्ट डेट याद रखिएगा 7 फरवरी लास्ट डेट है एयरफोर्स के आवेदन के लिए। 22 तारीख से ये फॉर्म शुरू हो गए हैं, 7 फरवरी लास्ट डेट है और 22 अप्रैल से इसकी परीक्षाएं भी हैं। 18 अप्रैल से 22 अप्रैल तक एयरफोर्स की परीक्षाएं भी हो जाएंगी। इसी तरीके से रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया से एक भर्ती आई है, 10वीं पास उसमें योग्यता मांगी गई है और 241 पद हैं। आरबीआई की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर के इच्छुक अभ्यर्थी उसमें आवेदन कर सकते हैं। और लिखा है R B I dot O R G dot in, यहाँ पर जाकर के आप लोग आवेदन कर सकते हैं। लास्ट डेट है 12 फरवरी, तो याद रखिएगा 12 फरवरी के पहले पहले इस वेबसाइट पर आवेदन करना है। तो ठीक है दोस्तों, ये हो गया आज का वीडियो। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो लाइक अवश्य कर दीजिए। जिन छात्रों ने अभी भी इस चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो सब्सक्राइब कर लें और P S Parihar online classes वाले ऐप को जरूर इंस्टॉल कर लें। पूरा वीडियो सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।